Hello friends, welcome to online study point. तो दोस्तों, इस वीडियो में आपके लिए लेकर आ गया हूँ पूरे अगस्त मंथ का Current Affairs का पार्ट टू। इससे पहले मैं फर्स्ट पार्ट अपलोड कर चुका हूं, तो जिन स्टूडेंट्स ने अभी तक फर्स्ट पार्ट नहीं देखा हो जरूर देख लें। इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको लिंक दे दूंगा, तो उस लिंक पे भी क्लिक करके डायरेक्ट आप देख सकते हैं। बहुत इंपॉर्टेंट Current Affairs है। यदि आप अगस्त मंथ का पूरा Current Affairs कवर करना चाहते हैं तो इस वीडियो को देख लें। दोनों वीडियोज़ को आपका कर-, पूरे अगस्त मंथ का Current Affairs कवर हो जाएगा। दोस्तों, मैं Unacademy पर ही पढ़ाता हूं, तो Unacademy का लर्निंग ऐप प्ले स्टोर से डाउनलोड कर लीजिए। उसमें Online Study Point सर्च करके आप फॉलो कर सकते हैं। और मैं अपने Unacademy प्रोफाइल के लिंक इस वीडियो को डिस्क्रिप्शन बॉक्स में भी दे दिया हूँ, तो उस लिंक पे भी क्लिक करके आप हमें फॉलो कर सकते हैं। वहाँ पे बनाए गए वीडियोस बिल्कुल फ्री में देख सकते हैं। चलिए स्टार्ट करते हैं। Current Affairs बहुत इंपॉर्टेंट है, पूरा वीडियो ध्यान से देखिएगा। सेकंड पार्ट है ये, ठीक है। चलिए, पहला क्वेश्चन है, किस देश ने ईरान एक्शन ग्रुप बनाया है? तो इसका राइट आंसर है ऑप्शन बी, अमेरिका ने। देखिए, आपको बता दें कि अमेरिकी विदेश मंत्रालय ने 16 अगस्त को ईरान एक्शन ग्रुप की स्थापना की घोषणा की है। और आपको बता दें कि यह ग्रुप जो है ईरान पर प्रतिबंध के विशिष्ट उपाय अपनाने की जिम्मेदारी लेगा। इसके अलावा अमेरिकी विदेश मंत्रालय के जो निधि, नीति नियोजक निदेशक हैं ब्रायन हुक, जो ईरान एक्शन ग्रुप यानी आई ए जी के प्रमुख यानी ईरानी मुद्दे पर विशेष प्रतिनिधि का पद संभालेंगे। तो विशेष प्रतिनिधि कौन बनेंगे? ये ब्रायन हुक जो है बनेंगे, ठीक है। तो ये भी आप फैक्ट याद रखिएगा। तो किस देश ने ईरान एक्शन ग्रुप बनाया है? तो इसका राइट आंसर है अमेरिका। चलिए क्वेश्चन नंबर 37 देख लेते हैं। 18 अगस्त 2018 को शुरू हुए 18वें एशियाई खेलों का आदर्श वाक्य क्या है? तो आपको पहले भी बता चुका हूँ मैं, यदि आप डेली Current Affairs की वीडियोस देखते होंगे। इसका राइट आंसर है ऑप्शन बी, Asian Games 2018 एनर्जी ऑफ एशिया, ठीक है। क्या है खेलों का आदर्श वाक्य, ध्येय क्या है? Asian Games 2018 एनर्जी ऑफ एशिया, ठीक है। और आपको बता दूं कि एशियाई खेल जो हैं इंडोनेशिया की राजधानी जकार्ता और पोलेमेक शहरों में संपन्न हो चुके हैं। भारत टोटल 69 मेडल के साथ पदक तालिका में 8वें स्थान पर है, ठीक है। तो ये आप याद रखिएगा, बहुत इंपॉर्टेंट है। उसके अलावा मैं एशियन गेम्स रिलेटेड सारे क्वेश्चन आपको बता चुका हूँ पिछली वीडियो में। जिन दोस्तों ने अभी तक नहीं देखा है तो आई बटन पे यहाँ पे आप आएगी लिंक, तो क्लिक करके देख सकते हैं, या फिर लिंक आपको वीडियो को डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। उस लिंक पे भी क्लिक करके एशियन गेम्स से रिलेटेड सारे इंपॉर्टेंट Current Affairs आप देख सकते हैं। बहुत इंपॉर्टेंट जितने भी एशियन गेम्स से रिलेटेड क्वेश्चन है सारे उस वीडियो में आपको बताया हूँ, तो प्लीज़ ज़रूर देख लें, बहुत इंपॉर्टेंट है। अगला क्वेश्चन देख लेते हैं। 18 अगस्त 2018 को ग्यारहवां विश्व हिंदी सम्मेलन कहाँ शुरू हुआ है? तो ये भी काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। इसका राइट आंसर है ऑप्शन डी, पोर्ट लुइस में। देखिए, आपको बता दें कि हिंदी की प्रसिद्ध साहित्यकार जो हैं अन्नपूर्णा सिसोदिया को मॉरिशस में होने वाले ग्यारहवें विश्व हिंदी सम्मेलन में भाग लेने के लिए विदेश मंत्रालय के प्रतिनिधिमंडल में शामिल किया गया है। और मॉरिशस में ग्यारहवां विश्व हिंदी सम्मेलन 18 से 20 अगस्त की अवधि में जो है तो ये हो गया है, ठीक है। तो 18 अगस्त 2018 को ग्यारहवां विश्व हिंदी सम्मेलन कहाँ संपन्न हो गया है? तो वह है मॉरिशस पोर्ट लुइस में, ठीक है, ये संपन्न हो चुका है। चलिए अगला क्वेश्चन है 39 नंबर का, पाकिस्तान के 22वें प्रधानमंत्री के रूप में किसने शपथ ली है? तो आप सबको पता होगा कि भी काफ़ी चर्चित रहे थे न्यूज़ में, आप समाचार में देखे होंगे। इसका राइट आंसर है दोस्तों ऑप्शन ए इमरान खान, ठीक है, इमरान खान, ठीक है। देखिए आपको बता दें पूर्व क्रिकेटर और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ पार्टी के नेता जो हैं इमरान खान ने 18 अगस्त को पाकिस्तान के नए पीएम के रूप में शपथ ले ली और देश के बाईसवें नंबर प्रधानमंत्री बने। तो क्रम भी आप याद रखिएगा, सीक्वेंस पूछा सकता है, बाईसवें नंबर के हैं। तो पाकिस्तान के बाईसवें प्रधानमंत्री पीएम के रूप में किसने शपथ ली? इमरान खान ली है। अगला क्वेश्चन है, किस देश ने अंडर, किस देश ने दक्षिण एशियाई फुटबॉल फेडरेशन अंडर 15 महिला चैंपियनशिप जीती है? इसका राइट आंसर है ऑप्शन बी इंडिया ने, ठीक है। देखिए आपको बता दें कि भारतीय टीम ने दक्षिण एशिया फुटबॉल फेडरेशन का अंडर 15 महिला फुटबॉल चैंपियनशिप जो है तो अपने नाम कर लिया है। और थिम्पू के चंगलीमिथंग स्टेडियम में खेले गए फाइनल में भारतीय महिलाओं ने डिफेंडिंग चैंपियन बांग्लादेश को एक शून्य से हराकर खिताब जीता है। तो ये किसको पराजित किया इंडिया ने? ये फैक्ट भी याद रखिएगा, बांग्लादेश को हराकर जीता है, थिम्फू में हुआ है खेल, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं दोस्तों। बाराक मिसाइल विकास कार्यक्रम किन दो देशों का संयुक्त उद्यम रहा है? बाराक मिसाइल विकास कार्यक्रम किन दो देशों का संयुक्त उद्यम रहा है? राइट आंसर होगा ऑप्शन सी भारत और इसराइल, ठीक है। देखिए आपको बता दें कि इसराइल की नौसेना अपने आर्थिक क्षेत्रों और राजनीतिक केंद्रों को विविध खतरों से बचाने के लिए भारत और इसराइल द्वारा संयुक्त रूप से विकसित की गई और बहुप्रयोजक ये है बाराक एट मिसाइल रक्षण प्रणाली खरीद करेगी, ठीक है। तो बाराक मिसाइल विकास कार्यक्रम किन दो देशों का संयुक्त उद्यम है? इसका राइट आंसर हो जाएगा भारत और इसराइल का है, याद रखिएगा। अगला क्वेश्चन है दोस्तों 42 नंबर का, वह संयुक्त राष्ट्र महासचिव बनने वाले एकमात्र अफ्रीकी थे जिनका अभी हाल ही में मृत्यु हो गई है और 2001 में अपने प्रयासों के लिए नोबेल पुरस्कार प्राप्त करते थे, वो प्रमुख व्यक्ति कौन थे? तो आपको पहले बता चुका यदि आप डेली Current Affairs देखते होंगे तो इसका राइट आंसर इसका होगा ऑप्शन डी कोफी अन्नान, ठीक है। आप मेरे साथ सॉल्व भी करते चलिए यदि आपसे आ रहा है, क्योंकि यदि आप लोग मेरी Current Affairs videos daily देखते हो तो आपको ये Current Affairs बहुत ईजी आ रहे होंगे, ठीक है। तो इसका राइट आंसर है कोफी अन्नान, ठीक है। चलिए क्वेश्चन नंबर अगला देख लेते हैं फोर्टी थर्ड। उस पहलवान का नाम बताइए जिन्होंने एशियाई खेलों दो हज़ार अठारह में भारत को जो तो पहला स्वर्ण पदक दिलाया है। तो इसका बहुत ईजी क्वेश्चन है ये, इसका राइट आंसर है बजरंग पूनिया, ठीक है। इसका राइट देखिए आपको बता दें कि भारतीय रेसलर बजरंग पूनिया ने अठारहवें एशियाई खेलों में भारत को पहला गोल्ड मेडल दिलवाया था और जापान की इन्होंने रेसलर ताकातानी दाइची को ग्यारह आठ से हराया था। और आपको बता दें कि पहलवान बजरंग पूनिया ने पुरुष वर्ग के 65 किलोग्राम भार में फ्री स्टाइल स्पर्धा में मेडल जीते थे, ठीक है। तो ये फैक्ट जो आपको बताता हूँ ये जरूर याद रखिए कि 65 किलोग्राम भार वर्ग में जो इन्होंने जीता है, जापान के रेसलर ताकातानी ताइची को हराया है, ठीक है। तो ये याद रखिएगा। अगला क्वेश्चन है, सभी नाइन एटीपी मास्टर 1000 खिताब जीतने वाले पहला टेनिस खिलाड़ी बनने का गौरव किसने प्राप्त किया है? इसका राइट आंसर है ऑप्शन सी नोवाक जोकोविच, ठीक है। देखिए आपको बता दें नोवाक जोकोविच ने चिर प्रतिद्वंदी रोजर फेडरर को हराकर पहली बार western and southern open championship जीती है।
और आपको बता दें कि नोवाक जोकोविच विश्व के पहले पुरुष टेनिस खिलाड़ी बन गए जिन्होंने सभी नाइन एटीपी मास्टर 1000 खिताब जीते हैं। ठीक है, तो इसका राइट आंसर है ऑप्शन सी नोवाक जोकोविच। क्वेश्चन नंबर 45 दोस्तों, निम्नलिखित में से किस क्रिकेटर ने नो स्पिन किताब लिखी है? जिसका राइट आंसर है ऑप्शन ए शेन वॉर्न ने। किसने? शेन वॉर्न ने लिखी है। देखिए आपको बता दें कि प्रसिद्ध स्पिनर शेन वॉर्न अपने शानदार क्रिकेट कैरियर और निजी जिंदगी के अनजाने पहलुओं को अपनी आत्मकथा नो स्पिन में जल्द लॉन्च करेंगे। ठीक है, तो इसका राइट आंसर है नो स्पिन किसने लिखी है? Cricketer Shane Warne. अगला क्वेश्चन है, उस भारतीय खिलाड़ी का क्या नाम है जिसने एशियाई खेल 2018 में 10 मीटर पिस्टल इवेंट में स्वर्ण पदक गोल्ड मेडल जीता है? राइट आंसर है ऑप्शन डी सौरभ चौधरी। देखिए आपको बता दें कि भारत ने अठारहवें एशियाई खेलों में जो तो 21 अगस्त को शूटिंग में पहला स्वर्ण पदक जीता और भारत के लिए 16 साल के जो है सौरभ चौधरी ने 10 मीटर एयर पिस्टल में गोल्ड मेडल जीता है। ठीक है, चलिए क्वेश्चन नंबर 47 है दोस्तों, एशियाई खेलों के इतिहास में कुश्ती में गोल्ड मेडल जीतने वाली पहली भारतीय महिला कौन बन गई हैं? तो इसका राइट आंसर है ऑप्शन सी विनेश फोगाट। ठीक है, आपको बता दें कि विनेश फोगाट ने एशियाई खेलों में गोल्ड जीतने वाली पहली भारतीय महिला पहलवान बन गई हैं। और बता दें कि विनेश ने महिला वर्ग के 50 किलोग्राम फ्री स्टाइल स्पर्धा में मुकाबले में जापानी पहलवान को मात दी है। और इसके अलावा आपको बता दें कि विनेश ने साल 2014 में राष्ट्र दक्षिण कोरिया के इंचियोन में 48 किलोग्राम फ्री स्टाइल स्पर्धा में कांस्य पदक हासिल किया था। ठीक है, तो इससे पहले जो Asian games हुए थे 2014 में दक्षिण कोरिया इंचियोन में, उसने उन्होंने जो तो रजत सॉरी कांस्य पदक जीता था 48 किलोग्राम फ्री स्टाइल में। ठीक है, तो अभी जो तो इन्होंने गोल्ड मेडल जीतकर इतिहास बना दिया है और इन्होंने 50 किलोग्राम फ्री स्टाइल में इस बार इन्होंने जीता है। ठीक है, चलिए क्वेश्चन नंबर 48 है, नोटा का उपयोग निम्नलिखित चुनाव में से किस चुनाव में नहीं किया जाएगा? तो ये भी आ, कुछ दिन पहले बहुत चर्चित था और इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, इसका राइट आंसर राज्यसभा चुनाव में। आपको बता दें कि सुप्रीम कोर्ट ने राज्यसभा चुनाव में कोई इनमें से कोई नहीं है नोटा विकल्प की अनुमति देने से इनकार कर दिया है और प्रथम न्यायाधीश जो है, प्रधान न्यायाधीश जो है दीपक मिश्रा और न्यायमूर्ति एम एन खानविलकर और डी वाई चंद्रचूड़ की पीठ ने राज्यसभा चुनाव के मतपत्रों में नोटा के विकल्प की इजाज़त देने वाली चुनाव आयोग की अधिसूचना को रद्द कर दिया है। तो नोटा का उपयोग निम्नलिखित में से किस चुनाव में अब नहीं किया जाएगा? तो ये नहीं किया जाएगा राज्यसभा चुनावों में। क्वेश्चन नंबर 49 है दोस्तों, छत्तीसगढ़ की राजधानी का नया नाम क्या होगा? तो इसका राइट आंसर है ऑप्शन सी अटल नगर होगा। ठीक है, आपको बता दें कि छत्तीसगढ़ की राजधानी स्मार्ट सिटी का नया नाम जो है नया रायपुर का अब नाम अटल नगर होगा। अटल जी ने पोखरण में विस्फोट कराया था और उनकी याद में छत्तीसगढ़ सशस्त्र बल की एक छत्तीसगढ़ सशस्त्र बल की एक बटालियन का नाम जो पोखरण बटालियन रखा गया है। छत्तीसगढ़ की राजधानी नया रायपुर का नाम क्या होगा? अटल नगर। अगला क्वेश्चन है, जम्मू कश्मीर के नए राज्यपाल के रूप में किसे नियुक्त किया गया है? तो इसका राइट आंसर दोस्तों ऑप्शन सी सत्यपाल मलिक को।
ठीक है, देखिए दोस्तों, हाल ही में जो तो सात राज्यों के राज्यपाल की नियुक्ति और तबादले पर हस्ताक्षर किए गए हैं। और आपको बता दूँ कि लालजी टंडन बिहार के नए राज्यपाल बन गए हैं और सत्यपाल मलिक बन गए जम्मू कश्मीर के नए राज्यपाल और सिक्किम के नए राज्यपाल बन गए गंगा प्रसाद और सत्यदेव नारायण आर्य बन गए हरियाणा के नए राज्यपाल और उत्तराखंड के बन गए बेबी रानी मौर्य, तथागत राय बन गए हैं मेघालय के नए राज्यपाल और कप्तान सिंह सोलंकी बन गए हैं त्रिपुरा के राज्यपाल। हालांकि मैं आपको सभी राज्यपाल जितने सात नए राज्यपाल बने उस पर एक वीडियो बना चुका हूँ आपको, तो वीडियो जरूर देख लें। सात राज्यपाल उसमें मैं काफ़ी अच्छे से एक्सप्लेन किया हूँ, ठीक है। लिंक वीडियो को डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा या फिर यहाँ पे आई बटन पे अभी लिंक मिल जाएगी आपको, तो वहाँ पे भी क्लिक करके देख सकते हैं आप। एक बार फिर मैं आपको रिपीट कर देता हूँ जिससे आपको याद हो जाए। तो सत्यपाल मलिक जो जम्मू कश्मीर के नए राज्यपाल बन गए हैं, बिहार के नए राज्यपाल बन गए लालजी टंडन और सिक्किम के नए राज्यपाल बन गए हैं गंगा प्रसाद और सत्यदेव नारायण आर्य बन गए हरियाणा के नए राज्यपाल। उत्तराखंड के नए राज्यपाल कौन बन गई हैं? बेबी रानी मौर्य। और मेघालय की बात करें तो तथागत राय मेघालय के नए राज्यपाल हैं और त्रिपुरा के नए राज्यपाल बन गए हैं कप्तान सिंह सोलंकी। तो ये आप याद रखिएगा, इससे रिलेटेड क्वेश्चन पक्का पूछा जाएगा क्योंकि नियुक्तियों से रिलेटेड क्वेश्चन अक्सर पूछ लिया जाता है। अगला क्वेश्चन है, अंतर्राष्ट्रीय बौद्ध सम्मेलन किस शहर में आयोजित किया जाएगा? तो इसका राइट आंसर है ऑप्शन सी नई दिल्ली। क्वेश्चन नंबर 52 है। अगला क्वेश्चन है, एशियाई खेलों में गोल्ड मेडल जीतने वाली पहली भारतीय महिला शूटर के निम्नलिखित में से कौन है? राइट आंसर है ऑप्शन सी राही सरनोबत। अगला क्वेश्चन है, भारत किस वर्ष तक अंतरिक्ष में अंतरिक्ष यात्री भेजेगा? राइट आंसर है ऑप्शन ए 2022 तक। आपको बता दें कि बहत्तरवें स्वतंत्रता दिवस पर प्राइम मिनिस्टर नरेंद्र मोदी ने लाल किले से अपने संबोधन में गगनयान मिशन 2022 का ऐलान करते हुए कहा था कि 2022 तक भारत की धरती से कोई भारतीय नागरिक अंतरिक्ष में तिरंगा फहराएगा। ठीक है, तो भारत किस वर्ष तक अंतरिक्ष में अंतरिक्ष यात्री भेजेगा? इसका राइट आंसर है ऑप्शन ए 2022 तक। अगला क्वेश्चन है, किस भारतीय महिला क्रिकेटर ने टी ट्वेंटी अंतर्राष्ट्रीय से सेवानिवृत्ति की घोषणा की है? राइट आंसर है ऑप्शन सी झूलन गोस्वामी। भारतीय महिला टीम की अनुभवी तेज गेंदबाज जो है झूलन गोस्वामी ने, इन्होंने टी ट्वेंटी अंतर्राष्ट्रीय क्रिकेट से संन्यास की घोषणा कर दी है। और आपको बता दें झूलन ने अड़सठ टी ट्वेंटी अंतर्राष्ट्रीय मैच खेले, सिक्सटी एट, और आपको बता दें कि उन्होंने फोर पॉइंट फोर फाइव की इकोनॉमी रेट से फाइव फिफ्टी सिक्स विकेट लिए हैं। और झूलन अब केवल वनडे में खेलेंगी, जिस प्रारूप में वो वन सिक्सटी नाइन मैच में दो दो सौ विकेट लेकर दुनिया की सबसे ज़्यादा विकेट जो तो लेने वाली क्रिकेटर बन गई हैं। ठीक है, तो किस भारतीय महिला क्रिकेटर ने टी ट्वेंटी अंतर्राष्ट्रीय सेवानिवृत्ति की घोषणा की है? झूलन गोस्वामी। अगला क्वेश्चन है दोस्तों, अठारहवीं एशियाई खेलों में किस देश की रोइंग टीम ने पुरुषों की क्वाड्रपल स्कल में जो है तो स्वर्ण पदक जीता है? इसका राइट आंसर है इंडिया। अगला क्वेश्चन है, ऑस्ट्रेलिया के नए प्रधानमंत्री किसे बनाया गया है? ऑस्ट्रेलिया का नया प्रधानमंत्री किसे चुना गया है? इसका राइट आंसर है स्कॉट मॉरिसन को। ठीक है, किसको? स्कॉट मॉरिसन को। आपको बता दें कि ऑस्ट्रेलिया में सत्ताधारी लिबरल पार्टी से उठे विवादों के बीच मैल्कम टर्नबुल को प्रधानमंत्री पद से हटा दिया और उनकी जगह जो है तो स्कॉट मॉरिसन को अगला प्राइम मिनिस्टर चुना गया है। और मॉरिसन पिछले दस सालों में ऑस्ट्रेलिया के छठे प्रधानमंत्री हैं। ठीक है, तो ऑस्ट्रेलिया का नया प्राइम मिनिस्टर किसे चुना गया है? स्कॉट मॉरिसन को। चलिए क्वेश्चन नंबर फिफ्टी सेवन है, भारत की पहली इंटर स्टेट ट्रांसमिशन सिस्टम को पवन ऊर्जा परियोजना से कहाँ से जोड़ा गया था? इसका राइट आंसर है ऑप्शन सी भुज गुजरात से। ठीक है, चलिए क्वेश्चन नंबर 58 है, कुलदीप नैयर जिनका हाल ही में निधन हो गया वो एक प्रसिद्ध थे, जिसका राइट आंसर है दोस्तों पत्रकारिता। ठीक है, ऑप्शन है पत्रकार। आपको बता दें कुलदीप नैयर काफ़ी दशकों से पत्रकारिता क्षेत्र में सक्रिय थे और उन्होंने कई किताबें भी लिखी हैं और वह समाचार पत्र द स्टेट्समैन के संपादक भी रह चुके हैं। ठीक है, तो कुलदीप नैयर जिनका हाल ही में निधन हो गया वह एक प्रसिद्ध क्या थे? पत्रकार थे। क्वेश्चन नंबर 59 है दोस्तों, पूर्व भारतीय सलामी बल्लेबाज का नाम बताएं जो जिम्बाब्वे राष्ट्रीय क्रिकेट टीम के मुख्य कोच बन गए हैं। तो इसका राइट आंसर है लालचंद राजपूत, यानी ऑप्शन डी राइट है। आपको बता दें जिम्बाब्वे क्रिकेट ने 24 अगस्त को भारत के पूर्व क्रिकेट खिलाड़ी लालचंद राजपूत को अपनी राष्ट्रीय टीम के मुख्य कोच के रूप में चुन लिया है। क्वेश्चन नंबर 60 है, एशियाई खेल दो अठारह में निम्नलिखित भारतीय खिलाड़ियों में से किसने पुरुषों के शॉट पुट में गोल्ड मेडल जीता है? राइट आंसर है ऑप्शन डी तेजिंदर पाल सिंह। देखिए भारत के तेजिंदर पाल सिंह ने जो है तो एशियन गेम दो अठारह में भारत के लिए शॉट पुट में एशियन गेम्स रिकॉर्ड के साथ गोल्ड मेडल जीता है। ठीक है, चलिए अगला क्वेश्चन है, G twenty digital economy ministerial meeting किस देश में आयोजित की गई थी? इसका राइट आंसर है ऑप्शन है अर्जेंटीना में। ठीक है, आपको बता दें कि अर्जेंटीना के साल्टा में G twenty digital economy ministerial बैठक आयोजित किया गया और यह दो दिवसीय बैठक थी। ठीक है, इसका राइट आंसर है ऑप्शन है साल्टा अर्जेंटीना। नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों, भारतीय एशियाई खेलों में पुरुष वर्ग के जेवलिन थ्रो में स्वर्ण जीतने वाला पहला भारतीय खिलाड़ी बनने गौरव किसने हासिल किया है? तो एशियाई एशियन गेम दो अठारह में पुरुष वर्ग के जेवलिन थ्रो में यानी भाला फेंक में गोल्ड मेडल जीतने वाले पहले भारतीय खिलाड़ी बनने गौरव प्राप्त हो गया है। इसका राइट आंसर दोस्तों नीरज चोपड़ा। ठीक है, आपको बता दें कि एशियन गेम दो हज़ार अठारह में जेवलिन थ्रो यानी भाला फेंक में भारत के नीरज चोपड़ा को गोल्ड मेडल जीता इन्होंने, और नीरज मिल्खा सिंह के बाद ऐसे दूसरे एथलीट हैं जिन्होंने एक ही साल में कॉमनवेल्थ और एशियन गेम्स में गोल्ड मेडल जीता है। ठीक है, चलिए अगला क्वेश्चन है, गगनयान कार्यक्रम को लॉन्च करने के लिए कौन सा प्रक्षेपक इस्तेमाल किया जाएगा? राइट आंसर है ऑप्शन ए। अगला क्वेश्चन है, एशियाई खेल दो अठारह में पुरुषों के ट्रिपल जंप प्रतियोगिता में निम्नलिखित एथलीटों में से किसने स्वर्ण पदक जीता है? राइट आंसर दोस्तों ऑप्शन डी अरपिंदर सिंह ने। ठीक है, तो ये थे दोस्तों अगस्त महीने का Current Affairs का पार्ट टू। I hope आपको पसंद आया होगा। पसंद आया तो प्लीज़ लाइक जरूर करिए, साथ ही शेयर कर दीजिए। यदि आप चैनल पर पहली बार भी चैनल को Subscribe जरूर कर लीजिए। और एशियन गेम से रिलेटेड जो आपको बता रहा हूँ वो वीडियो जस्ट यहाँ पे भी प्ले होगी, अभी जस्ट यहाँ पे प्ले होगी तो आप देख लीजिए। ठीक है, ये जस्ट यहाँ पे प्ले होगी तो देख लीजिएगा, बहुत इंपॉर्टेंट है, सारे क्वेश्चन आपको कवर हो जाएंगे एशियन गेम से रिलेटेड। ठीक है, तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो के साथ। और आप हमारे फेसबुक पेज को जरूर लाइक कर लीजिए, वहाँ पे भी बहुत सारे नोट्स मैं शेयर करता हूँ। और Instagram पे follow कर लीजिए बहुत सारे अपडेट्स के लिए, telegram चैनल ज्वाइन कर लीजिए Pdf notes के लिए। ठीक है, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो के साथ। ऑल the best, जय हिंद, वंदे मातरम।